Hello everyone, welcome back to objective chemistry YouTube channel. आज के इस लेक्चर में बहुत दिनों से एक अनसुलझा केस था तनाबे सुगानो डायग्राम्स, उसको डिस्कस करने वाले हैं। Orgel Diagram पर जो मैंने लेक्चर बनाया था उस पर बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि सर तनाबे सुगानो डायग्राम्स पर एक लेक्चर बनाइए, क्योंकि तनाबे सुगानो डायग्राम से कई बार CSIR NET और गेट के अंदर क्वेश्चंस आ चुके हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इसको अच्छे से स्टडी करना। चलिए मैं एक सीरीज टाइप इसको बना रहा हूँ, तनाबे सुगानो डायग्राम्स के तीन लेक्चर में बना रहा हूँ। तीन लेक्चर्स में आज पहले इस लेक्चर में कुछ डायग्राम्स हम डिस्कस करेंगे कुछ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस के लिए। दूसरे लेक्चर में हम कुछ जो कॉम्प्लेक्स तनाबे सुगानो डायग्राम्स हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं, जैसे D four, D five, D six और डी सेवन नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। और थर्ड लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस, कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, कैसे कैसे इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस फाइंड आउट करने के लिए होते हैं, ये सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं हम तीनों लेक्चर में। तो पहला लेक्चर आज है, और पहले आज पहले लेक्चर को देखने की कंडीशन ये है कि आपको इसे लाइक जरूर करना है। लाइक कब करना है, पूरा लेक्चर देख लो, आपको सेटिस्फेक्शन हो कि नहीं। वास्तव में ये बहुत इजी वे था, सिंप्लीफाइड वे था, तो वीडियो को लाइक करना। 200 लाइक मीन्स 200 लाइक्स जब हो जाएंगे तब मैं सेकंड लेक्चर अपलोड कर दूंगा, मीन्स जो कॉम्प्लेक्स डायग्राम्स हैं उनको कैसे सुलझाना है, उनके इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस को कैसे स्टडी करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम तनाबे सुगानो डायग्राम्स। और if you are new to this channel subscribe भी कर लो, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो। तनाबे सुगानो डायग्राम्स एक पर्टिकुलर एक टॉपिक नहीं है, ये बहुत सारे टॉपिक्स का एक कंक्लूजन है, हम ऐसा कह सकते हैं। कौन कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ना चाहिए, इसके लिए आपको Microstates एक बार पढ़ना चाहिए, सबसे पहले Microstates. दूसरा, इसके लिए आपको Term Symbols पढ़ना चाहिए, Term Symbols, और आपको Orgel Diagrams पढ़ना चाहिए, Orgel Diagrams. ये जो लेक्चर्स हैं मैंने ऑलरेडी प्रिपेयर कर रखे हैं, जिनके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में, इन तीनों के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा। आप पहले, आपको यदि आता है बहुत अच्छे से Microstates, Term Symbols और Orgel Diagrams आते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, यदि नहीं आते हैं, आप नए हैं, तो सबसे पहले ये लेक्चर देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन तीनों के लिंक मैं दे रहा हूं, वहां पर पहले इनको देखिए, फिर तनाबे सुगानो डायग्राम से स्टार्ट कीजिए ताकि आपको बहुत इजीली समझ में आए। अब देखिए, जब Term Symbols की हम बात करते हैं तो अलग-अलग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस के लिए अलग अलग टर्म्स आती है हमारे पास। D1 और D9 दोनों के लिए सेम टर्म आती है 2D, ठीक है, 2D term आती है। D2 और D8 electronic configuration के लिए 3F, 3P, 1G, 1D और 1S ये टर्म्स आती है, ठीक है। अब ये ऑल पॉसिबल टर्म्स में से भी कौन-कौन सी जो यूजफुल टर्म्स हैं, जो एग्जिस्ट करती है जो टर्म्स, वही यहाँ पर हमने ली है, जो हमको tanabe sugano diagrams में देखने को मिलती है, वो टर्म्स यहाँ पर लिए। ऑल पॉसिबल टर्म्स कैसे फाइंड आउट करते हैं, उन ऑल पॉसिबल टर्म्स में से कौन सी टर्म्स एग्जिस्ट करती है, ये यदि आपको नहीं पता है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे जरूर बताना, ताकि मैं आपको उस पर एक वीडियो लेक्चर बना करके बता दूं ऑल पॉसिबल टर्म्स और उन ऑल पॉसिबल टर्म्स में से कौन सी टर्म्स एग्जिस्ट करती है वो। D3 और D7 के लिए 4F, 4P, 2H, 2G, 2F, 2D और 2P ये टर्म्स एग्जिस्ट करती है D3 और D7 electronic configuration के लिए। D4, D6 के लिए 5D, 3H, 3G, 3F, 3D, 3P, I, 1I, 1G, 1F, 1D, 1S ये सारी टर्म्स है। और D5 के लिए 6S, 4G, 4F, 4D, 4P, 2I, 2H, 2G, 2F, 2D, 2P and 2S ये टर्म्स एग्जिस्ट करती है D5 electronic configuration के लिए। अब इनमें सब में से एक बात हमारे लिए सोचने की है, ग्राउंड स्टेट टर्म कौन सी है। तो ये जो सबसे पहले पहले मैंने लिखी है हर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए, ये ग्राउंड स्टेट टर्म्स है। मींस D1 और D9 के लिए तो एक ही टर्म है, हमको सोचने की जरूरत नहीं है। D2 और D8 के लिए 3F ग्राउंड स्टेट टर्म होती है, मतलब इसकी एनर्जी सबसे लोवेस्ट होती है। D3, D7 की 4F ग्राउंड स्टेट टर्म होती है, D4, D6 की 5D होती है और D5 के लिए 6S ground state term symbol आता है हमारे लिए। बाकी सभी एक्साइटेड स्टेट टर्म्स हैं जिनकी भी हमको जरूरत पड़ने वाली है, कुछ कुछ की जरूरत पड़ेगी, बाकी सभी भी हमारे लिए यूजफुल नहीं है। ये सिर्फ हमारे लिए एक इंफॉर्मेशन है, ज्यादा इसकी जरूरत tanabe sugano diagrams के अंदर नहीं है। ग्राउंड स्टेट टर्म हमको सबसे पहले पता होना चाहिए। आगे बढ़ता हूं मैं। स्प्लिटिंग, एक टर्म कौन-कौन से, अ, डीजनरेट स्टेट्स में स्प्लिट होती है वो भी मैंने यहां पर लिख दिया है। आपको सिर्फ ये दोनों टेबल कॉपी करना है, पहले ये लिख लेना फिर ये लिख लेना, आपको एक सीक्वेंस में नोट्स प्रॉपर प्रिपेयर हो जाएगा। एस टर्म ए वन जी में स्प्लिट होती है या एक ही, अ, स्टेट होती है एस की, पी की भी एक ही स्टेट होती है टी वन जी जिसको हम कहते हैं। डी दो स्टेट्स में, दो एनर्जी डिफरेंट एनर्जी लेवल्स में डिजनरेट स्टेट्स में, आ, स्प्लिट हो जाती है, एक ई जी और एक टी टू जी। ये तो हम बहुत पहले से जाते हैं, जानते हैं कि डी दो अलग अलग एनर्जी लेवल्स में स्प्लिट हो जाता है, EG और T two G. F A two G, T one G और टी टू जी में स्प्लिट होता है, तीन स्टेट्स में स्प्लिट हो जाता है। G A one G, E G, T one G और टी टू जी में स्प्लिट होता है। H E G two T one G है, means T one G plus T one G, दो बार होगा, है ना, तो two T one G plus T two G. I A one G, A two G, E G, T one G plus two T two G, ठीक है। ये सारे डीजनरेट स्टेट्स भी मैंने आपको बता दिए। अब आप इसको कॉपी कर लो। मैं स्टार्ट करता हूं। आज के इस लेक्चर में हम पर्टिकुलरली डिस्कस करने वाले हैं D one, D nine, D two, D eight और डी थ्री, ठीक है। तो ये five diagrams means five Tanabe Sugano diagrams तो आज ही हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि बहुत ही सिंपल है, बहुत सिंपल है, जिसमें से डी वन और डी नाइन तो बहुत सिंपल है, इनमें से क्वेश्चन भी कम बनते हैं। क्वेश्चन मींस डी वन और डी नाइन से क्वेश्चन कम बनते हैं, डी टू, डी एट और डी थ्री से क्वेश्चन बन सकते हैं। कैसे डायग्राम बनाते हैं, उनमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कौन-कौन से होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस कौन-कौन से होते हैं, वो हम सब यहाँ पर देखते हैं। अब स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात क्लियर कर दूं कि हम इस टॉपिक में जो पढ़ने वाले हैं वो थ्योरी बहुत कम पढ़ेंगे। हम ज़्यादा से ज़्यादा फोकस उस चीज़ पर करेंगे जहां से C S I R, NET, GATE और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन आ सकते हैं। क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है हम इस पर फोकस करने वाले हैं। देखो ये जो डायग्राम है वो एनर्जी और राकाह पैरामीटर का रेशियो और ऑक्टाहेड्रल फील्ड के स्प्लिटिंग एनर्जी और राकाह पैरामीटर के रेशियो के बीच में हम प्लॉट करेंगे ग्राफ, ठीक है। तो ये तो सिंपल सी बात हो गई। अब हम स्टार्ट करते हैं डी वन, प्रैक्टिकली हम समझेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। डी वन और डी नाइन के लिए, डी वन और डी नाइन के लिए, for D one and for D nine electronic configuration. अब सबसे पहले हम डी वन और डी नाइन के लिए, जो कि सबसे सिंपल तनाबे सुगानो डायग्राम से है, डी वन का तनाबे सुगानो डायग्राम और डी नाइन का तनाबे सुगानो डायग्राम। देखो सबसे पहले Orgel Diagram की बात करते हैं। तो Orgel Diagram आप ऑलरेडी बना चुके हो, Orgel diagram for D one and Orgel diagram for D nine. Orgel diagram की यदि बात करें तो ये होता है Orgel Diagram, यहाँ टी टू जी होता है, यहाँ ई जी होता है, ये डी टर्म होती है जिसकी स्पिन मल्टीप्लिसिटी क्या आती है, टू आती है, तो ये टू टी टू जी और टू ई जी हो जाएंगे। ये Orgel Diagram हो गया किसके लिए, Orgel Diagram किसके लिए, डी वन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए। डी नाइन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए जो Orgel Diagram होगा जस्ट अपोजिट होगा, मीन्स टू टी टू जी ऊपर चला जाएगा और ई जी नीचे आ जाएगा।
ठीक है, और ये वही टू डी टर्म होगी। ठीक है, तो ये हो गए हमारे Orgel Diagram D one और डी नाइन के लिए। अब जब Tanabe Sugano diagrams बनाते हैं, बहुत ध्यान से समझना, Tanabe Sugano diagrams बनाते हैं तो एक हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन, ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमारे लिए लोवेस्ट एनर्जी लेवल हो जाता है, मींस ग्राउंड स्टेट टर्म हो जाती है। तो अब ये जो ग्राउंड स्टेट टर्म है, देखो यहां पर टू टी टू जी हमारे लिए ग्राउंड स्टेट है, तो ग्राउंड स्टेट को हम हॉरिजॉन्टल बनाएंगे। हॉरिजॉन्टल बनाएंगे मींस ये जो लाइन अभी ऐसे स्लोप में है, इसको हॉरिजॉन्टल बनाना होगा तो मैं इसको ऐसे थोड़ा सा ऊपर ले जाऊंगा इसको। यदि इस, इस लाइन को ऊपर ले जाऊंगा तो ये लाइन और ऊपर चली जाएगी, ठीक है, ये टू ई जी वाली लाइन और ऊपर चली जाएगी, मीन्स ये लाइन थोड़ी सी ऊपर जाती हुई हमको दिखाई देगी। तो ये क्या हो जाएगा, two T two G, T two G, और ये हो जाएगा टू ई जी, ठीक है। और ये जो टू डी है यहां पर आ जाएगा क्योंकि ये यहां से स्टार्ट हो रहा है, और ये हमारे लिए जीरो पोजीशन होती है। ये कौन सी पोजीशन होती है, जीरो पोजीशन। और इधर वन टू थ्री फोर इस टाइप के नंबरिंग होती है। इधर टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी इस टाइप के नंबरिंग होती है इधर एनर्जी के टर्म में। और इधर डेल्टा ओ और रेखा पैरामीटर के रेशियो में इधर जीरो वन टू थ्री फोर इस टाइप के नंबरिंग होती है। अब आगे बढ़ता हूं मैं, डी वन का ये Tanabe Sugano diagram हो गया। यदि यहां पर बात करें तो ये ग्राउंड स्टेट है और ये है एक्साइटेड स्टेट। ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन हो सकता है। तो टोटल कितने हमको स्पेक्ट्रम देखने को मिलेंगे या कितने सिग्नल हमको देखने को मिलेंगे, कितने ट्रांजिशंस देखने को मिलेंगे, तो हम कहेंगे only one transition, only one transition आएगा यहां पर, ठीक है। सेम हमारे लिए डी नाइन है, जस्ट अपोजिट हो जाना है, बाकी और कुछ भी नहीं है यहाँ पर। ये बनाया मैंने, ये टू डी, ये जीरो वन टू थ्री फोर, इधर टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी, इस तरह से आप लिख सकते हैं, एटी तक लिख सकते हैं। अब ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, इस हॉरिजॉन्टल लाइन पर कौन आ जाएगा, ये ग्राउंड स्टेट टर्म मींस टू ई जी, यहां क्या आ गया, टू ई जी आ गया। जब इसको हम ऊपर लाए तो टू टी टू जी भी तो ऊपर चला जाएगा थोड़ा सा, ये थोड़ा सा ऐसा हमको दिखाई देने लगेगा, ये हो गया टू टी टू जी।
ठीक है, टू टी टू जी हो गया। अब यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस की बात करें तो कितने ट्रांजिशन हो सकते हैं, सिर्फ एक ही ट्रांजिशन हो सकता है। तब ये एक एक ट्रांजिशन वाले ही हैं तो बहुत सिंपल हो गए, इसलिए यहाँ से क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटीज कम है D1 और D9 के लिए, लेकिन समझने के लिए इंपॉर्टेंट है ये। यहाँ से बेसिक्स है, जब हम स्टार्ट करते हैं तब जाकर के आगे के कॉम्प्लेक्स हमको समझ में आएंगे। क्लियर है? इसको आप कॉपी कर लो। मैं D2 electronic configuration के लिए तनाबे सुगानो डायग्राम्स पर आ रहा हूं। ओके, अब हम सबसे पहले D2 electronic configuration के लिए तनाबे सुगानो डायग्राम बनाएंगे। देखिए D2 और D8 दोनों में सिमिलरिटी है। D2 electronic transition के लिए जो ग्राउंड स्टेट आएगी वो D8 के लिए एक्साइटेड स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगी, और D8 की जो एक्साइटेड स्टेट थी वो D2 में ग्राउंड स्टेट होती है। कैसे, उसको हम समझते हैं। एक D2 को सबसे पहले हम अच्छे से समझ जाएं। फॉर D2, D2 का तनाबे सुगानो डायग्राम हम अच्छे से समझ जाएं, इसको डिटेल में देख लेते हैं, बाकी सबको डिटेल में हमको समझने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इससे हमको D8 भी आसानी से समझ में आ जाएगा और बाकी सभी भी आ जाएंगे। अब देखो D2 के लिए हमारे पास टर्म्स कौन-कौन सी होती है, 3F term होती है हमारे पास, 3P term होती है हमारे पास, 1D term होती है हमारे पास, 1S होती है, 1G होती है। ये 5 टर्म्स हमारे पास होती है D2 के लिए और D8 के लिए भी। जबकि ग्राउंड स्टेट कौन सी होती है, 3F होती है। तो ग्राउंड स्टेट को सबसे नीचे मैं लिख लेता हूं, देखो ये 3F। अभी एक सिंपल सा डायग्रामेटिक व्यू हम लेने वाले हैं, किसका, तनाबे सुगानो डायग्राम का। फिर हम डायग्राम कैसे बनता है वो बनाएंगे, ठीक है। 3F के बाद 1D term आती है, फिर 3P term आती है, फिर 1G term आती है और फिर आखिरी में 1S term आती है। इनका एनर्जी लेवल इस टाइप से होते हैं। देखो अब हमें इन सभी टर्म से कोई ज्यादा लेना देना नहीं, सारी टर्म्स स्प्लिट होती है, सारी टर्म्स स्प्लिट होकर के हमको लाइंस दिखाई देती है, तो बहुत सारी लाइंस हो जाती है डायग्राम के अंदर, उतनी सारी लाइंस काम की नहीं है। स्पिन फॉरबिडन ट्रांजिशंस भी होते हैं। Spin forbidden transitions means 3F से 1D के अंदर, 3F से 1G के अंदर, 3F से 1S के अंदर भी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस हो सकते हैं, लेकिन वो स्पिन फॉरबिडन है, इसलिए उनकी इंटेंसिटी बहुत कम होती है। तो जिनकी ज्यादा इंटेंसिटी होती है वो कौन है, जो सेम स्पिन वाले हैं, मीन्स 3F और 3P। तो हमको इन दोनों को ही यहां पर बना के दिखना है, क्योंकि ज्यादा सारे लाइंस खींच करके कोई मतलब नहीं है, जो काम की है वो खींचना है। 3F देखो इस स्टेट को कुछ इस तरह से मैं यदि बना करके देखूं, यहां पर ये बना लिया मैंने 3F और ये है 3P, P, इसको यहां पर इस तरह से बना लिया। इन दोनों के बिटवीन जो गैप होती है थ्री एफ और थ्री पी के बिटवीन जो गैप होती है उसको फिफ्टीन बी से हम शो करते हैं। फिफ्टीन बी इसकी एनर्जी है, ठीक है, इन दोनों के बिटवीन एनर्जी गैप फिफ्टीन बी के इक्वल होती है। अब ये क्या होता है इसको अलग से हम एक लेक्चर में देखेंगे क्योंकि फिफ्टीन बी पर भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। थ्री एफ जो टर्म है वो स्प्लिट होती है और स्प्लिट होकर के अलग-अलग स्टेट्स में, देखो कौन-कौन सी स्टेट्स होती है वो अभी मैं जो बना करके आया था एक टेबल के अंदर, एक होता है टी वन जी जिसको थ्री टी वन जी कहेंगे, एक थ्री टी टू जी और एक थ्री ए टू जी। ये तीन में स्प्लिट होता है। कौन? थ्री एफ, ठीक। और थ्री पी तो एक ही स्टेट में स्प्लिट होता है और वो है three T one G. Three T one G, अब ये दो हो गए हमारे पास तो इसको स्पेसिफाई कर देता हूं। ये थ्री टी वन जी किसका है? थ्री पी का है, जबकि ये three T one G three F का है, ठीक है। मैं बोलते जा रहा हूं, नीचे नहीं दिख रहा हो तो आप कॉपी कर लेना। आगे बढ़ता हूं। यहां तक जो हमने ये स्प्लिटिंग देखी है, ये स्प्लिटिंग वीक फील्ड में हुई है। अब जब फील्ड स्ट्रेंथ हम बढ़ाते हैं, लिगेंड फील्ड स्ट्रेंथ हम बढ़ाते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड में ले जाते हैं, तो ये इन इन सभी के बिटवीन जो गैप है वो बहुत इंक्रीज हो जाती है। देखो ये सबसे पहला है, ये है हमारा three T one G for three F, ठीक है, थ्री एफ का है। यहां पर आया, ये और ऊपर चला जाता है, ये हो गया हमारा थ्री टी टू जी, ठीक है। ये बहुत ज्यादा ऊपर चला जाता है, ये है थ्री ए टू जी, सबसे हाईएस्ट एक्साइटेड स्टेट है ये। और इन दोनों के बिटवीन जो गैप है ये फिफ्टीन बी गैप, ये मेंटेन रहती है, ये मेंटेन रहती है। तो इस लाइन के ठीक पैरेलल ही इसको मुझे बनाना होता है। ये फिफ्टीन बी है, फिफ्टीन बी, ये लाइन मेंटेन रहती है, ठीक। ये कौन है? ये है three T one G, T one G for three P. ये हो गया हमारे मेरे एक्साइटेड स्टेट्स, ठीक है। हमारे जो एक्साइटेड स्टेट्स वो आ गए। यदि ट्रांजिशन की बात करूं तो ये सबसे ग्राउंड स्टेट है, एक ये ट्रांजिशन होगा कहां से कहां तक, थ्री टी वन जी से थ्री टी टू जी। एक ये ट्रांजिशन होगा थ्री टी वन जी से three T one G, three P का, और एक ये ट्रांजिशन होगा कहां से, थ्री टी वन जी से थ्री ए टू जी। ये तीन ट्रांजिशन हमको देखने को मिलेंगे डी टू के केस में। जबकि हाईएस्ट एक्साइटेड स्टेट कौन है, थ्री ए टू जी, जबकि लोवेस्ट ग्राउंड स्टेट कौन है, three T one G, three F का, ठीक है। अब ये हमारा tanabe sugano diagram नहीं है, लेकिन ये जो लाइंस हैं, ये जो लाइंस दिखाई दे रही है, यही हमको tanabe sugano diagram में शो करना है। मैं D2 और D8 दोनों के डायग्राम्स एक साथ बना देता हूं ताकि हमारा टाइम भी बच जाएगा और हम उन दोनों के बिटवीन कंपैरिजन भी कर लेंगे। ठीक है, मैं इसको इरेज करता हूं, आप इसको कॉपी कर लो। ओके, मैंने डायग्राम्स को कंप्लीट भी नहीं बनाया है, थोड़ा सा हम समझ भी जाए, बनाते बनाते जाऊंगा तो आपको समझ में जल्दी आ जाएगा। Tanabe Sugano diagram for D2 and Tanabe Sugano diagram for D8, दोनों को एक साथ हम यहां पर सीख जाते हैं। D2 के लिए जो तनाबे सुगानो डायग्राम है उसके लिए थोड़ा सा बेसिक तो अभी हमने सीख लिया, क्या कि इसका जो सबसे ग्राउंड स्टेट है वो आता है three T one G, three T one G for three F, ठीक है, थ्री टी वन जी, फिर आता है थ्री टी टू जी, फिर आता है थ्री ए टू जी सबसे ऊपर, और ये थ्री टी वन जी है किसका, थ्री पी का। ठीक है, ये थ्री पी यहां पर होता है ट्वेंटी और थर्टी के बीच में। ये इधर मैंने zero one two three four लिया हुआ है, इधर टेन ट्वेंटी एटी तक मैंने इसे इसको बना दिया है। ठीक है, ये कंप्लीट हो गया हमारा डायग्राम। डायग्राम कंप्लीट किसका, Tanabe Sugano diagram for D two electronic configuration. Electronic transitions भी मैंने इसके अंदर आपको बता दिए। ये सबसे लो एनर्जी ट्रांजिशन होगा, सबसे कम एनर्जी का, ये उससे हाई एनर्जी ट्रांजिशन होगा मीडियम, और सबसे ज्यादा एनर्जी का ट्रांजिशन कौन सा होगा, थ्री टी वन जी से थ्री ए टू जी के अंदर। तो तीन हमको ट्रांजिशंस हमको यहाँ देखने को मिलेंगे स्पेक्ट्रा के अंदर, थ्री सिग्नल्स हमको दिखाई देंगे। ठीक, आगे बढ़ता हूं डी एट के लिए। देखो डी टू और डी एट में सिमिलरिटी मैंने आपको बताई कि जो एक्साइटेड स्टेट है वो ग्राउंड स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगी। एक्साइटेड स्टेट कौन है, A two G, A two G ground state में आ जाएगी, थ्री ए टू जी ये डी एट के लिए ग्राउंड स्टेट में आ गई। जबकि जो ग्राउंड स्टेट में थ्री टी वन जी है वो एक्साइटेड स्टेट में चली जाएगी, तो ये हो गया थ्री टी वन जी। ठीक है, ये थ्री एफ का है, ये थ्री टी टू जी, ठीक है, और ये थ्री टी वन जी किसका है, थ्री पी का है। अब ये three T one G three T one G same terms हो गई, सेम टर्म्स हो गई, इसलिए इनके बीच में क्या हो गया, रिपल्सन। ये क्रॉस ओवर नहीं कर पाए, जबकि यहां पर क्रॉस कर गया था, क्रॉस ओवर नहीं कर पाए, क्यों, क्योंकि सेम टर्म्स हैं और सेम टर्म्स एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपल्स करेंगे। ठीक है, तो ये इस तरह से एक दूसरे से अलग हो गए, तो ट्रांजिशंस भी बदल गए हमारे पास। ये सबसे लो एनर्जी ट्रांजिशन हो गया three T three A two G से थ्री टी टू जी, दूसरा थ्री ए टू जी से थ्री टी वन जी, और तीसरा हाई एनर्जी ट्रांजिशन जो हो गया वो हो गया थ्री ए टू जी से थ्री टी वन जी। ठीक है, तो ये इस तरह से ट्रांजिशंस भी चेंज हो गए। तीन सिग्नल हमको यहाँ पर भी देखने को मिलेंगे, थ्री ट्रांजिशंस जो यहाँ पर हो रहे हैं। ये D2 और D9 के हो गए। ठीक है, तो D1, D2, D8 और D9, मैंने चार आपको तनाबे सुगानो डायग्राम से बता दिए, जिसमें से दो जो पहले हैं वो तो बहुत ही सिंपल है, ये दो कुछ और खास है हमारे पास। यहाँ पर भी ये थ्री पी है जो ट्वेंटी और थर्टी के बीच में है एकदम। अब मैं आ रहा हूं डी थ्री पर, तो डी थ्री के लिए इसको पहले आप कॉपी कर लो, मैं इसको इरेज कर देता हूं। डी थ्री समझेंगे, उसके बाद कंक्लूड कर देंगे। ओके, देखो डी थ्री, डी थ्री भी बहुत आसान है। डी थ्री के लिए आप जो तनाबे सुगानो डायग्राम बना रहे हैं वो डी टू और डी एट जैसा ही है। डी थ्री के लिए जो ग्राउंड स्टेट है वो फोर एफ होती है, ठीक है, और उसमें फोर पी भी एक सेम स्पिन मल्टीप्लिसिटी होता है। तो हम दो को यहां पर शो करेंगे, ये हमारे लिए जीरो हो गया, वन टू थ्री फोर, ये फोर हो गए, इससे आगे हम जाएंगे नहीं, ये हमने यहाँ पर कंट्रोल कर लिया इसको, और इधर ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty, ये हमने इसको ऐसे बना लिया, ठीक है। और ग्राउंड स्टेट टर्म क्या है हमारे पास, थ्री एफ, फोर एफ है, फोर एफ हमारी ग्राउंड स्टेट टर्म है, और फोर एफ मीन्स एफ तीन में स्प्लिट होती है, तो सबसे जो ग्राउंड में आती है वो फोर ए टू जी आती है। कौन सी आती है, फोर ए टू जी। फिर उसके बाद आती है फोर टी टू जी आती है, कौन सी, फोर टी टू जी। फिर आती है four T one G, four T one G, और जो पी है वो अभी भी यहीं पर ट्वेंटी और थर्टी के बिटवीन है, और वो इस तरह से आता है four T one G four P means three four P, ये जबकि फोर एफ का है, और दोनों के बिटवीन रिपल्शन हो रहा है क्योंकि दोनों सेम टर्म्स हैं। यहां पर भी देखो, जब यदि हम ट्रांजिशंस की बात करें तो हमारे पास थ्री ट्रांजिशंस होंगे। सबसे लोवेस्ट एनर्जी ट्रांजिशन होगा फोर ए टू जी से four T two G, middle transition होगा मिडिल एनर्जी फोर ए टू जी से फोर टी वन जी, और सबसे हाई एनर्जी ट्रांजिशन होना है फोर ए टू जी से फोर टी वन जी। क्लियर है ये डी थ्री के लिए। अब D four, D five, D six और डी सेवन, ये चार अलग हैं। चार अलग क्यों हैं? क्योंकि यहां पर हाई स्पिन, हाई स्पिन और लो स्पिन दो अलग-अलग कंडीशन में हमको तनाबे सुगानो डायग्राम को देखना है। तो जब फील्ड स्ट्रेंथ हम इंक्रीज करते हैं तो एक कंडीशन ऐसी आती है कि हाई स्पिन से कॉम्प्लेक्स लो स्पिन में कन्वर्ट हो जाता है, लो स्पिन में कन्वर्ट हो जाता है। तो जब कन्वर्ट हो जाता है तो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस भी बदल जाते हैं, लो स्पिन में कन्वर्ट हो जाता है, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस भी बदल जाते हैं। मतलब एक हाई स्पिन और एक लो स्पिन का तनाबे सुगानो डायग्राम मिला करके एक एक बनाएंगे, जिसमें हम बीच में एक वर्टिकल लाइन खींचेंगे जिसको हम स्पिन क्रॉसओवर कहेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में ये सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं, कंप्लीट, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस लेक्चर पर दो सौ लाइक, टू हंड्रेड लाइक्स मुझे चाहिए, तब जाकर के मैं नेक्स्ट लेक्चर अपलोड करूंगा, कंप्लीट करूंगा। फिर थर्ड लेक्चर जिसमें हम क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए लाइक जरूर करो, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ, नए हो तो सब्सक्राइब करो। Thank you very much for watching this video.